दोस्तों आप अगर एक मोबाइल यूजर हैं और दोस्तों आप जब भी अपने मोबाइल पर कुछ भी काम करते हैं, कुछ ऊपर नीचे स्क्रॉल करते हैं, कोई गेम खेलते हैं, कोई कैमरा वगैरह चलाते हैं, तो दोस्तों आपके सामने ऑटोमेटिकली एक ऐड जनरेट हो जाता है, जिसकी वजह से आप दोस्तों कुछ भी नहीं कर पाते हैं। आप अगर वीडियो रिकॉर्डिंग कर रहे होते हैं तो आपकी वीडियो बंद हो जाती है, अगर आप गेम खेल रहे होते हैं तो आपका गेम बीच में रुक जाता है और दोस्तों बहुत सारी प्रॉब्लम्स का इसके आगे सामना होता है। इस कंडीशन में आप दोस्तों बहुत सारी गुस्सा भी आती है, आप दोस्तों अपने फ़ोन को रिसेट भी कर देते हैं। बहुत सारी ऐसी एप्लीकेशन होती हैं जिनको कि आप दोस्तों रिसेट भी कर देते हैं। मोबाइल को चलाते चलाते दोस्तों बीच में आपके सामने कुछ ऐड आ जाते हैं, जो कि दोस्तों देखिए दोस्तों हमारे सामने ये एक ऐड आ गया। जैसे ही आप इसको मिनिमाइज करेंगे ये ऐड ऑटोमेटिकली आपका यहाँ से गायब हो जाएगा। अब अगर ऐसी कंडीशन आपके सामने आ रही हो तो आप उसके लिए क्या करेंगे, चलिए दोस्तों हम इसका सॉल्यूशन जान लेते हैं। सबसे पहले आपको दोस्तों कुछ भी नहीं करना है, अपने मोबाइल के अंदर आपको जाना है अपनी सेटिंग के अंदर। आप दोस्तों अपनी सेटिंग में जाएंगे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप मैनेजमेंट का, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे ही आपको दिखेगा कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पे दोस्तों आपको एक ऑप्शन मिलेगा ऐप लिस्ट का, आप इस पर क्लिक करिए। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आप देखेंगे जितने भी तमाम ऐप आपके मोबाइल के अंदर इंस्टॉल हैं वो सभी के सभी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएंगे। अब इन सभी ऐपों में ही एक ऐप ऐसा होगा जिससे कि दोस्तों आपके मोबाइल के अंदर बार बार यहाँ पर ऐड आ रहे हैं। जिस भी एप्लीकेशन के ऊपर आपका दोस्तों यहाँ पे आइकॉन ना रहा हो, जैसे देखिए यहाँ पे ये सभी ऐप आ रहे हैं, इन सभी के ऊपर यहाँ पे दोस्तों आपको आइकॉन देखने को मिल रहे हैं। लेकिन एक ऐप आपके एप्लीकेशन के अंदर यानी आपको आपके मोबाइल की ऐप के अंदर एक ऐप ऐसा होगा जिस पे दोस्तों केवल साइज ही साइज आएगा, उसमें ऐप यानी कि आइकॉन कोई भी शो नहीं करेगा। आप सबसे पहले देखेंगे five four nine M B का हमारे पास एक ऐप है, इसके आगे देखेंगे कोई भी आइकॉन नहीं आ रहा है। ये आइकॉन दोस्तों आपको नॉर्मली नहीं दिख पाएगा, इसके लिए आपको थोड़ा सा काम करना पड़ेगा। सबसे पहले आप दोस्तों अपनी मेन मेनू को खोलेंगे और दोस्तों यहाँ पे आपको अपने मोबाइल के अंदर डार्क थीम को ऑन कर लेना पड़ेगा। डार्क थीम को जब आप ऑन करेंगे उसके बाद दोबारा से आपको सेटिंग को ऑन करना है। सेटिंग को ऑन करने के बाद आपको जाना है ऐप मैनेजमेंट पर ही फिर से, उसके बाद ऐप लिस्ट को खोलेंगे तो आप देखेंगे दोस्तों ऊपर की तरफ आपके सामने देखिए एक आइकॉन बना आ रहा है सबसे पहले five four nine M B का। यही वो एप्लीकेशन है जिसके द्वारा आपके मोबाइल के अंदर बार बार ये ऐड आ रहे हैं। आपको दोस्तों सिंपल सा है, इसके ऊपर क्लिक करना है। जैसे ही ऐप यहाँ पर खुल के आ जाए आपको दोस्तों यहाँ से इसको अनइंस्टॉल कर देना है और ओके। तो देखिए दोस्तों वो ऐप आपका यहाँ से गायब हो जाएगा। अब आप दोस्तों अपने मोबाइल के अंदर जो भी आप काम करना चाहेंगे वो आप काम ईजिली कर पाएंगे। कोई भी ऐड अब आपके मोबाइल के अंदर यहाँ पर शो नहीं करेगा। तो उम्मीद है दोस्तों कि ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। आप भी दोस्तों इसको ट्राई करके देखिए। अगर आपके मोबाइल में ऑटोमेटिकली फुल स्क्रीन ऐड आ जाता है तो दोस्तों इस प्रॉब्लम से आप दोस्तों यहाँ पर सॉल्यूशन पा सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों आपको कोई भी ट्रिक करने की ज़रूरत नहीं है। बहुत सारी वीडियोस में दोस्तों बहुत सारी ट्रिक बताई गई, लेकिन दोस्तों उनमें से कोई काम की नहीं है। केवल यही एक ट्रिक काम की है जिससे दोस्तों आपके मोबाइल पर ऐड आने बिल्कुल परमानेंटली बंद हो जाएंगे। तो उम्मीद है दोस्तों वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए।